नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां पे आप सभी के साथ बात करने वाला हूं अमेरिका के बाजार के बारे में, FII DII का डेटा क्या कह रहा है और मोस्ट इंपॉर्टेंट, कल सैटरडे जरूर है लेकिन मार्केट्स ओपन है, तो क्या कल भी तेजी आएगी, आज की तेजी कैरी फॉरवर्ड होगी, इसको समझने की और जानने की कोशिश करते हैं बहुत ही सिंपल और शॉर्ट भाषा में। तो सबसे पहले शुरू करना चाहूंगा ग्लोबल मार्केट्स के साथ। ग्लोबल मार्केट्स की बात की जाए तो अमेरिका के बाजार में हरियाली देखने को मिल रही है, जहां पे केवल हरियाली ही देखने को मिल रही है, कुछ खास बड़ा मूव है नहीं। यूएस मार्केट अभी करंटली केवल और केवल डाउ जोन्स चालीस, आ, चार पॉइंट ऊपर ट्रेडिंग ट्रेड होता हुआ दिख रहा है आपको। वहीं ग्लोबली देखा जाए तो नैस्डैक इंडेक्स में एक तिहाई परसेंट की तेजी है, एस एम पी 500 एक चौथाई परसेंट ऊपर है और रसल 2000 में आधे परसेंट की तेजी है। तो अमेरिका के ब्रॉडर मार्केट में तेजी है, बट डाउ जोन्स कुछ खास नहीं कर रहा। अगर ग्लोबल मार्केट्स में यूरोपियन मार्केट्स की बात करूं तो फिटसी आधे परसेंट ऊपर है, डैक्स में एक तिहाई परसेंट की तेजी है और कैक फ्लैट टू नेगेटिव है। एशिया पैसिफिक तूफानी रफ्तार से तेजी आते हुए दिखी है। निकाई दो परसेंट की रैली दे रहा है, शंघाई आधे परसेंट रैली दे रहा है और हैंग सेंग में भी आधे परसेंट के करीब की तेजी देखने को मिल रही है आप सभी को। FII DII का डेटा देखें तो DII 11,987 करोड़ की बाइंग करके गए हैं, जिसके सामने 8,173 करोड़ की सेलिंग करी है। नेट फिगर काफी बढ़िया निकल रहा है, जहां 3,814 करोड़ की बाइंग का फिगर निकल के आया। तो DII तो दबा के खरीद के गए हैं। FII की बात करूं तो 15,712 करोड़ की उन्होंने टोटल बाइंग करी, जिसके सामने 15,583 करोड़ की सेलिंग करी। नेट फिगर निकल के आ रहा है 128.94 करोड़ की बाइंग का। तो FII DII दोनों खरीद के गए हैं। नेट नेट अगर आप ये कहना चाहें तो कह सकते हैं। और DII काफी बढ़िया खरीद कर गए हैं आज, ये काफी पॉजिटिव दिख रहा है। अब अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, क्या कल भी बाजार में तेजी आएगी? तो उससे पहले कल मार्केट आपके लिए एक घंटे पैंतालीस मिनट ओपन होगा, दो चरणों में होगा, नौ बज के पंद्रह मिनट से लेकर दस बजे तक और साढ़े ग्यारह से लेकर साढ़े बारह बजे तक। ये दो चरणों में बाजार कल ओपन होने वाला है। नौ पंद्रह पे जब ओपन होगा उससे पहले नौ बजे प्री ओपनिंग हो जाएगी आपके लिए, पंद्रह मिनट का प्री ओपनिंग विंडो है, फिर नौ पंद्रह से असली ट्रेड है। जब साढ़े ग्यारह बजे ओपन होगा उससे पहले ग्यारह पंद्रह पे प्री ओपनिंग स्टार्ट हो जाएगी, साढ़े ग्यारह मार्केट ओपन हो जाएगा। नॉर्मल जैसे ट्रेड होता है वैसे ही ट्रेड होगा, आप खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। आज जो शेयर खरीदे हैं वो कल बेच सकते हो, बस फंड ट्रांसफर नहीं होगा। यानी कि अगर आप कल विड्रॉ मारेंगे वो विड्रॉ नहीं होगा। आज का कोई प्रॉफिट हुआ है इंट्राडे बेसिस में वो कल एडजस्ट नहीं होगा, वो मंडे को ही एडजस्ट होगा। यानी पैसे का लेन देन आप कह सकते हैं कल नहीं होगा, बाकी ट्रेड एज इट इज होगा। एक बड़ा बदलाव यह कि हर एक शेयर में पांच परसेंट का मैक्सिमम सर्किट है, बाकी जिनमें दो परसेंट का होता है वो एज इट इज दो परसेंट का ही रहेगा। मैक्सिमम साइड पे पांच परसेंट स्टॉक मूव कर सकता है और जो दो परसेंट वाले हैं वो दो परसेंट ही करेंगे। ये एक बड़ा बदलाव है।
अब क्या कल तेजी आएगी? तो इसका जवाब लग रहा है हाँ, क्योंकि गिफ्ट निफ्टी तो बाईस पांच सौ की तरफ एग्रेसिवली बढ़ता हुआ दिख रहा है। तो मार्केट को लेकर आपको कल भी पॉजिटिव रहना चाहिए। स्टॉक स्पेसिफिक, स्टॉक स्पेसिफिक खबरें काफी सारी हैं, जहां पे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा टाटा मोटर्स का सेल्स नंबर आ गए हैं। फरवरी की टोटल सेल्स यूनिट आई है 86,406 यूनिट इन्होंने बेची है। अनुमान था 84,440 यूनिट्स का, तो एस्टिमेट को पूरी तरीके से बीट करा है। हालांकि मंथ ऑन मंथ अगर आप देखोगे तो हल्की गिरावट हुई है सेल्स में। 86,125 यूनिट्स के सामने 80, नहीं इंक्रीज ही है, गिरावट कहीं भी नहीं है, क्योंकि 86,125 से तो बढ़कर 86,406 है। तो सुपर्ब नंबर है हर एक पैमाने पे, आप ये कह सकते हो। पेटीएम के लिए नेगेटिव खबर आ रही है, जहां पे financial intelligence unit India imposes penalty of 55 million rupees, यानी 5.5 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगा दी है पेटीएम पेमेंट्स बैंक पे, जो बंद भी हो गया बट उसके बावजूद भी इनकी प्रॉब्लम खत्म नहीं हो रही है। एक्सिस बैंक की तरफ से बड़ी खबर आते हुए दिख रही है, जहां पे एक्सिस बैंक ने कहा है company proposes to raise funds up to 40 billion rupees, यानी कि 4000 करोड़ रुपए कंपनी फंड रेज करने जा रही है। और अगर आप देखें ये फंड रेज होगा एनसीडी के द्वारा, जहां कंपनी कह रही है 10 बिलियन रुपीस का तो एनसीडी है, 10 बिलियन यानी कि 1000 करोड़ का तो आपका डायरेक्ट एनसीडी आएगा, और उस पर अगर रिस्पॉन्स अच्छा आता है तो एडिशनल ग्रीन शू ऑप्शन के द्वारा 30 बिलियन एडिशनल आएगा, जो कि होता है 3000 करोड़। तो टोटल इस तरीके से 4000 करोड़ का फंड रेज करने जा रहा है एक्सिस बैंक, आप ये कह सकते हैं। और भी बहुत सारी खबरें आते हुए दिख रही हैं। हीरो मोटोकॉर्प के भी सेल्स नंबर आए हैं, वो भी मैं आपको बता दूं तो four lakh sixty eight thousand four hundred ten units की बिकवाली करी है इन्होंने, जो कि अनुमान से पूरी तरीके से बेटर है। तो कल ये एक तूफानी तेजी में भी आपको देखने को मिल सकता है। स्टॉक टू वॉच होगा कल मेरे हिसाब से हीरो मोटोकॉर्प। द्वारिकेश शुगर की बोर्ड मीटिंग है एट्थ मार्च को, जहां बायबैक को लेकर विचार करने वाली है कंपनी, तो ये स्टॉक भी कल आपके लिए रडार पे रहना चाहिए। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए सारे के सारे स्टॉक एंड वीडियो थी, होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.